इन दौर से करीब 100 किलोमेटर दूर धाट मीचे के नाम से पहचाने जाने वाले इलाके का गाउं चंद्रपूरा यह गाउं राम रहीम किसान उत्पातक संगठन से जुड़े करीब 2600 किसानों का एक शुरुवाती केंद्र रहा और इसी गाउं की कुछ महिला किसानों ने मिलकर समाज प्रगति सहयोग नाम के एक NGO की मदद से अपने FPO का गठन किया लेकिन करीब 3 साल पहले शुरू हुई इ जाए गरीब लोग पेले एक रुपे बेड़ो करा और यह लोग लेकर भग जाएगा हमने समू मना करती हमारा गाउं का रूप सिंग नाम का लड़का है उनने समू बनाई तो हमने साध बई ने समू जुड़ी कि वह आम समू में लाब मिलेगा तकि भी यहां लाब मिलेग बनाईक डिज ने खरता ता ता समू में बन्या करता था था बन्या हे तो माल को उनको मनमर्जी को भाव तो तोल में भी मार गा वह ओमें मारग ओर पैसा भी नी दे भाव यहां से डंज आग अग दे देगा 200, 500, 600 इसा करके हमको पूर्टी नी होती थी थी उनसे कर जाई न और जब कारवान निखला तो फिर पढ़ता ही गया। राधा भाई और दीना भाई ने अपने घरों से निकल कर दूसरी महिलाओं को अपने साथ जोड़ा। और फिर दो तीन बिखे की औसत जोटवाले किसानों ने एफपियों के साथ मिलकर बुवाई से लेकर फसल बेचने तक की विवस्था विक्सित थी। धीरे धीरे जब गाउं के लोगों का खेती पर भरोसा जमा तो गाउं में वो लोग ही लोटने लगे जो कर्ज के बोज़ते दबे शहरों में कमाई करने चले गए थे। प्रोड्यूसर कंपनी ने किसानों को अच्छा बीज दिलाया, सस्ता कर्ज दिलाया और सबसे बड़ी बाद किसानों को उनकी फसल की बहतर कीमत दिलाने के लिए आधोनिक तकनीक से परचित कराया किसानों को ये भी बताया कि कमोडिटी एक्सचेज के फॉरवर्ड प्लेटफॉर्म का इस्तमाल करके कैसे ज्यादा कमाई की जा सकती है यहां जुड़े किसानों को मंडी के जंजट से मुक्ती मिली दो-तीन साल में फसल की कीमत गेड़ गुना ज्यादा मिलने लगी आमदनी बढ़ी तो किसानों के जीवन अस्तर में भी सुधार आया समू से जुड़े तो उसमें हमको मतलब कमपनी से यह समू से मतलब थोड़ा लोन भी वगेरा मतलब बढ़ता रहा तो हमारा रोटेशन उससे चलता रहे आगे बढ़ते रहे तो फिर हमने गाड़ी खरिद ली फिर टीवी भी ले ली है तो यह से मतलब चल रहे हमारा समू से जुड़े जब से कापी फायदा हो गया और माल में पी कुछ बहुत सा फराक पड़ गया जिसा पच्छी सो का जारे ताब तीन हजार का मिल रहे हमको समू में जुनने बाद ये काम करा मैंने नया एफपियो के तहट जो कमपनी बनती है उसमें किसान ही हिस्सेदार होते है और इसलिए जब संगठन किसानों से माल खरीद कर गोदाम में रखता है तो बाद में दाम बढ़ने पर ये माल बेचा जाता है तो बढ़ा हुआ मुनाफ़ा जो पहले बिचॉलियों या ट्रेडरों की भीट चर जाता था वो यहां बोनस के तौर पर सदसे किसानों के हिस्से आता है कमपनी बनाने से हमी अधिक सचुक जाते थे भाव करने जिसका अच्छा स्वाइबिन उसका तीन हजार हलका सरकारी नियमों के तहट हर FPO किसी एक गैर सरकारी संगठन से संबध होता है ताकि उसे तकनीकी मदद मिलती रहे समाज प्रगती सहयोग की ओर से राम रहीम प्रोडूसर कमपनी में अकाउंटिंग और बिजनेस विभाग का कामकाज देखने वाले रागव ने बिजनेस मैनेजमेंट का कोर्स करने के बाद मुंबई की एक बहुराष्ट्री कमपनी में काम किया और फिर NGO से जुड़े खेती संबंधित जो वैल्यू है वो कासकर किसान नहीं कंट्रोल करता है जो पर रिस्क जो ले रहा है वो किसान है पर वैल्यू जो मिल रहा है वो कहीं और है तो हम बिसिकली यह वैल्यू और रिस्क इंबालेंस को ठीक कराने के लिए हमने ये कमपनी का एक मकसद है किसान भी अभी मंडी जा पा रहा है, कंपनी भी किसान से लेके मंडी तक ही जा पा रहा है तो कंपनी का मतलब मकसद बहुत अच्छा था पर कंपनी एक इंट्रमीडरी बन गया किसान और मंडी के बीच तो जब अक्टोबर 2014 में अग्रिम साथा के बारे में हमने मतलब पता किया इससे पहले ही हमने FMC से और SFAC के तुरू हमने FPC को भी NCDX में जुड़ाव करने के लिए हम अल्मोस्ट एक साल से बात कर रहे थे तो जब अग्रिम साथा के बारे में बात किया तो शायद हम पहली company होगा जो मतलब NCDX forwards में हम मतलब register हुए पूरा हमने क्या किया है कि गाम level पे ही quality और grading को control करके हम गाम से सीधा मतलब मंडी नहीं पर forwards market के तुरू जहां पर भी हम इसको मतलब delivery होना है वहां पर हम दे पा रहे हैं और इस से almost per unit पे price भी ज्यादा मिल रहा है और जो cost भी including commission cost वो भी कम हो रहा है तो यह बहुत ही मतलब एक potential इसका बहुत ही ज्यादा है क्या हमने APMC को गाम में लेके आ गया तो एक किसान और बायर के दोनों के बीच एक online platform, electronic platform हम डाल दें जिसमें price discovery बहुत अच्छी तरीके से हो रहा है और रामरहीम ने futures में भी एक participant है जिसके तरू हम hedging कर पार है किसानों को उपज की बेहतर कीमत दिलाने के लिए FPO मुख्य तोर पर दो रणनीती अपनाता है पहली खर्च में कमी करना और दूसरी किसानों की फसल पर अधिक्तम भाव हासिल करना इसके लिए कमपनी कटाई से पहले हर सदसी किसान के घर जाकर सर्वे करती है ताकि संसाधनों का बेहतरीन इस्तेमाल किया जा सके यह सर्वे हम इसलिए करते हैं कि इससे हमको एक मोटा मोटा अन्लाज लग जाता है कि बारदानों की आउसता किती होगी काटे या सुवा सुतली की या स्टेशनरी कितने की जरुवत पढ़ेगी अपने को इसलिए हम पहले से अन्लाज लगाते हैं हम ​​मालों की इतिनी वेकि लगेगगी बेयराहस में रखने के लिए को फाइदा दिला सके हैं करसी कारेकरम में NPM के उपर काम करें NPM का मतलब यह है कि बिना रासाइनिक दवा के खेती करना राम रहिम कंपनी का माल तुल जाता है खरीदी केंदर में उसके बाद में दो वेराइटी मिलती आपने एक तो अच्छी वाली वेराइटी और एक कचरा और मत्टी जिसमें होता है तो अच्छी वाली जो सोयाविन होती है उसको हम सीधा वेरहाऊस में रख देते हैं और जो कचरा मत्टी वाली सोयाविन है उसको हम यहां निमख्यडा केंदर पर इकटा करते हैं यहां इकटा करने के बाद में उसका ग्रेडिंग किया जाता है म मजदूर वों द्वारा ग्रेडिंग करते हैं उससे कि वो साप हो जाता है। साप इसलिए हम करते हैं कि ताकि किसानों को अच्छा भाव मिल पार। तो वो जैसे तीन हजार की सोयाविन है उसको अगर ग्रेडिलिंग आपन करते हैं तो तीन हजार चार सो रुपे तक वो सोयाविन बिग जाएगी। FPO किसानों के हाथ में खेती के हर चरण के लिए तक्नीक, जांकारी और संसाधनों की वह सुईधा मुहिया कराते हैं जो अमूमन किसी एक छोटे किसान के लिए जुटा पाना लगभग असंभव होता है। ऐसे में मध्यप्रदेश के बागडी और नीमखेडा इलाकों के करीब 200 गाओं में फैले 2600 किसानों का ये समों जो उपलम्धियां हासिल कर रहा है वो देश के किसी दूसरे हिस्से के किसानों के लिए भी एक नजीर बन सकता है। किसानों के लिए अच्छी फसल पैदा करना एक शुनौती है लेकिन उससे भी कहीं ज्यादा बड़ी चुनौती है उस फसल के लिए एक अच्छा बाजार हासिल करना उस फसल के लिए अच्छा भाव हासिल करना। ऐसे में FPC यानि बहुत सारे किसानों का एक साथ आकर एक कंपनी बनाना और कंपनी के तौर पर अपनी फसल का मोल भाव करना एक नया कंसेप्ट है जिससे उम्मीद की एक किरण जगी है और इस कहानी में हम आपको ये बता चुके हैं कि किस तरह इस फॉर्मूले से मुनाफे क की नई उम्मीद जग सकती है मुनाफे का नया फॉर्मूला खड़ा हो सकता है मंडी.com के लिए मध्य परदेश में बागली से भुवन भास कर